तो दोस्तों जूट चुके हैं इंडियन फुटबॉल के बारे में बात करने के लिए तो यहां पे देखिए कोच इगोश्चिमैक को सैक किया गया था कुछ दिन पहले और अब जो है यहां पे बहुत सारी बहुत सारी बातें आई हैं जहां पे छीटा कसी हो रही है फ्रम है यहां पे बॉल एक दूसरे के कोड में फैंके जा रहे हैं इल्जाम एक दूसरे के ऊपर लगाए जा रहे हैं चीजें जो है वो अब क्या कहते हैं उसको वर्स्ट होती हुई जा रही है लेकिन देखिए किसने किस पे क्या आरोप लगाए और किसने किस पे क्या छीटा कस करी हम उसके बारे में नहीं बात करने वाले आज का वीडियो जो है वो इस बात के ऊपर है कि इसका नुकसान किसके लिए है who is actually suffering from this kind of mess और देखिये हम बात करते कि हमारा जो football है वो grow क्यों नहीं करता हमारा football आगे क्यों नहीं बढ़ पाता तो this is actually the real reason behind this because यहाँ पर जो है management management को चीजे manage करने में भाई मतलब यही problem आ रहा है कि वो अपना coach तक manage नहीं कर पा रहे है जब यहाँ पर बात होती है coach को sack करने की तो बात आ जाती है कि contract ही गलत बनाया contract गलत बनाया तो यहाँ पर coach यौशी मैक का कहना है कि भाई हमने यह किया वो किया हमने यह demand करें पूरे नहीं हुए तो यहाँ पर mismanagement जो हुआ है और यह कौन कर रहा है यह management ही कर रही है जो management चलाती है यह EFF की management जो चलाती है football को उसने यह सब चीजें जो है मैस create करिये आज की date में भारतिय फुटबॉल जहां पर खड़ा है अगर coach यौशी मैक अगर अपनी complaint लेके अगर फीफा के पास जाता है तो इंडियन फुटबॉल सफर होगा और मुझे ऐसा लगता है कई लोगों को इसका फरक भी नहीं पड़ता है वो अपने पुराने धर्रे पे चले होए है जाता है जाए अपने अपने आपको सेव कैसे किया जाए वो important है फुटबॉल तो होता रहेगा आज नहीं तो कल होता रहेगा तो यहां पे भारतिय फुटबॉल डिप करा है और उस डिप के पीछे चलिए skill का issue हो सकता है आप जो है young generation को तयार नहीं कर रहे है लोकल लेवल पे टुर्नामेंट नहीं कर पा रहे है क्योंकि उनके खुद के टुर्नामेंट खतम नहीं हो रहे भाई internal politics खतम नहीं हो रही आरोप रत्यायो खतम नहीं हो रहे और coach यह जैसे बंदे आते हैं और वो actually real चह चहरा दिखाते हैं AIFF को football management को कि भई ऐसे तो football नहीं चलेगा तुम पहले खुद को correct करो फिर तुम तब तुम आगे सोच पाओगे football के बारे में अपनी मर्जी से sign करे जा रहे हैं contract अपनी मर्जी से कुछ भी चला जा रहा है भाई और अब जो है आइधर अधिए मुझे ऐ management के लोगोंने mess मचा के रखी है न भाई जो जो लोग सही नहीं है उनको भी बहार निकालो देखिए cancer जो होता है न भाई एक एक जड़ से उखाडेंगे तो ही फायदा है अगर मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि कुछ एक बंदे बहुत सही होंगे भाई जो लेके चल रहे हो होंगे फुटबाल को लेकिन कुछ एक बंदे हैं भाई जिनको मतलब नहीं है और यह एक्चुली है रियल रूट कॉस्स फॉर देग्रेडेशन ऑफ इंडियन फुटबाल और होता यह है कि इस गंद की वज़से जो है जो बंदे फुटबाल को प्यार करते न भाई वो भी छिटक जाते है आपने पिछले एक दो साल में जितनी मैनत करके इंडियन फुटबाल का नाम कमाया है अब जिस तरीके का जो है यहां पे एंटरटेन्मेंट चल रहा है बिट्वीन एफ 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 एंड कोच वही जो बंदे हैं वो छिटक जाएंगे वो बोलेंगे भाई क् मजाक चल रहा ही है तो देखिया यह मुझे ऐसा लगता है कि नुकसान इंडियन फुटबाल का हैं लड़ाई बले किसी की हो यहां पर गलती किसी की हो लेकिन नुकसान इंडियन फुटबाल यहां पर फेस कर रहा है और आपका क्या थौट है आप भी बताई WOMAN आपको क्या इतने बहुत बहुत धन्यवाद